जिन्हों ने सरफजी सिंग को मारा था, उनको बोडिया मार कर जो इनकी क्या होगी है? जैसे हम कहते हैं, कर्मो का फल यहीं पर ही मिलता है। यह उस के कर्मो का ही फल है। कि साजश है पाकस्तान की सर्कार की, क्योंक्कि यही एक एकलौता इंसान था, जो इस टाइम पर जयल के बाहर था। इनसाफ नहीं हुआ है। इनसाफ तब होता है अगर दुनिया के सामने इनका चेहरा बेग मेकाब होता है हमें और परियास करना चाहिए ताकि एक और सरब जीत वहां पर ऐसी मौत ना मरे पर बापावे उस टाइम पर हमला करके उनको बुडीदरां से गाल कर दिया था जेल में उसके बाद उनकी वहाँ पर मौत होगी थी पाकिस्तान की जेल में ही उन में से एक जो शक्स था उसको कल गोलियों से मार के उसकी हत्या की गी है कुछ अमीर सर्फराज जिस पे मैं यही कहना चाहती हूँ कि जैसे हम कहते हैं कि कर्मों का फल यहीं पर ही मिलता है यह उसके कर्मों का ही फल है लेकिन इसके साथ ही मुझे लगता है एक बहुत बड़ी साजिश भी है यह पाकिस्तान की ही सरकार की तरफ से क्योंकि ऐसे हो सकता है बहुत सारे राज जो उनको लगता हो कि बाहर ना आ जाएं दुनिया के सामने क्योंकि ये भी एक पाकिस्तान सरकार की और वहां की एजिंसियों की ही एक मिली बुगत के जो है कारण इनों ने एक साजिश रच के ही मेरे पापा का वहां जेल में कतल करवाया था। बहुत सारे प्रियास किये गये थे जब आपा जेल में थे और जब उनकी मृतियों उसके बाद भी हमने बहुत रोशिश की थी कि इसको इंटरनेशनल लेवल पे उठाया जाए कि उनकी हत्या आखिरकार कैसे की गई जैसे कि जबके वह एक हाई सेक्योर्टी जेल के अंदर थ में ऐसी जगह पर जाना किसी आम कैदी जो बाकी वहां पर रह रह रहे थे उनके बस की बात नहीं थी बिना के अथॉर्टीस के वहां मिली बुगत के तो यह अभी भी मैं चाहती हूं कि इसका यह जैसा कि मुझे कल भी पूछा गया था कि आपको लगता है कि इनसाफ हुआ हुआ है बलके मैं यह सोचती हूं यह इनसाफ नहीं हुआ है इनसाफ तब होता है अगर दुनिया के सामने इनका चेहरा बेग नकाब होता है हुआ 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 है